Awesome, so fantastic. अगले पांच साल में मोदी जी फिर एक बार कौन से ऐसे स्टॉक्स रहेंगे, सेक्टर्स रहेंगे जो एक आम आदमी आसानी से मल्टी बैगर रिटर्न बना सकता है। सो अगर आप तैयार हो मोदी जी और अमित शाह के जैसे अगले पांच साल के लिए, लेट्स स्टार्ट। कौन से ऐसे सेक्टर्स रहेंगे जिसमें मोदी जी और अमित शाह और उनकी पूरी गवर्नमेंट काम करने वाली है अगले पांच सालों तक, एंड उन्हीं सेक्टर्स में एंड उन्हीं स्टॉक्स में किस तरीके से हम as a trader, as a investor फायदा उठा सकते हैं और ट्रेड कर सकते हैं मार्केट में, ताकि हम वो रिटर्न्स बना पाए जो हम चाहते हैं और अपने गोल्स को अचीव कर पाए जो हमने सेट करे हैं खुद के लिए और फैमिली के लिए। सो, अगर आप ये जानना चाहते हो कि कौन से सेक्टर्स एंड कौन से स्टॉक्स को आप सिलेक्ट कर सकते हो, किस तरीके से सिलेक्ट कर सकते हो, टिप नहीं, बहुत बार सुना होगा इंफ्रा चलेगा, मैन्युफैक्चरिंग चलेगा, ये चलेगा, वो चलेगा, एनर्जी चलेगा। अरे मेरी जान, अगर ऐसी रील्स देख करके पैसे बनने होते तो हर कोई बना लेता। स्ट्रैटेजी स्टेप बाय स्टेप जानने में सीखने में इंटरेस्ट है अगले पांच सालों के लिए। सो लेट्स स्टार्ट। सो अब सवाल आ जाता है कि पता कैसे चलेगा कौन सा सेक्टर चुने, कौन सा स्टॉक चुने। सबसे पहले मैं पांच रास्ते बताऊंगा, एक एक करके जाएंगे बड़ी आसान भाषा में। सुनो, अब first step is to see what government is telling us, see what Modi ji and Amit Shah is constantly speaking. उन्हें सुनना, उनकी बातों पर ध्यान देना एंड आंखें खुली रख करके सारी चीजें देखना कि मैनिफेस्टो में क्या है,
भारत का पब्लिक ट्रांसपोर्ट पूरी तरह ट्रांसफॉर्म होने वाला है। आने वाले पांच वर्ष डिजिटल इकोनॉमी की दुनिया में भारत का डंका बजने वाला है। अगले पांच साल सोलर पावर से बिजली बिल जीरो। इतना ही नहीं, टीयर टू टीयर थ्री सिटी नए नए स्टार्टअप से उसकी एक नई पहचान के साथ उभरने वाला है।
कम्युनिकेशन में बहुत ज्यादा क्या है एंड दुनिया में बहुत ज्यादा क्या है। दैट इज नंबर वन। दूसरी चीज, see what is going on. अपनी आंखें खोल करके देखो कि चल क्या रहा है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मुझे मुंबई से गोवा जाना है तो सारे रास्ते खुदे हुए हैं, हर जगह पे जेसीबी पड़ी हुई है। हम इंस्टाग्राम पे मीम बना के हंस लेते हैं कि जेसीबी हर जगह पे खुदी हुई है, फिर से रोड की खुदाई की हो रही है क्योंकि वो लोग वायर डालना भूल गए थे।
टेलीफोन का। एंड we know gas के लिए, मेट्रो के लिए, नए रास्ते बनाने के लिए, एक्सपांशन के लिए हर जगह पे रास्ते खुदे हुए हैं। सो वो कुछ बता रहा है हमें। आंखें खुली, और क्या दिख रहा है? आप कहाँ पे देख रहे हो मुझे, कहाँ पे सुन रहे हो? मोबाइल में या लैपटॉप में? अच्छा ठीक है, मुझे बताओ, अगर मोबाइल में सुन रहे हो डेटा यूज हो रहा है? ओके, सो वन मोर, आंखें खुली है तो ये दिखेंगी कि ओके डेटा यूज हो रहा है और कौन सी कंपनीज है जो डेटा प्रोवाइड करती है। सो, कहने का मतलब है स्ट्रैटेजी दे रहा हूं मैं, टिप नहीं दे रहा हूं। ये कोई वो वाली रील शॉर्ट वीडियो नहीं है कि सोल्यूशन दे दूं, स्टेप बाय स्टेप रास्ता बता रहा हूं, पांच साल नहीं पचास साल के लिए कि कैसे स्टॉक चुनते हैं, कैसे बड़े इन्वेस्टर स्टॉक सेलेक्ट करते हैं। लाखों का ज्ञान है यूट्यूब के वजह से आज आप फ्री में लेने का आपको सौभाग्य है और मुझे फ्री में सिखाने का सौभाग्य है कि हम शेयर कर पा रहे हैं इस नॉलेज को at free of cost. So इसे ये मत समझना कि हाँ चल ठीक है, बहुत बड़ी बात बता रहा हूं मैं आपको। आंखें खुली। एंड इसी तरीके से शायद वॉरेन बफेट जी को जिलेट मिला था या फिर राकेश झुनझुनवाला जी को टाइटन मिला था, एक कॉमन सेंस भी यूज करके। तीसरा point, observe market performance. Market में क्या चल रहा है उसे देखना, स्टॉक्स को देखना कि भाई चल क्या रहा है। And that is what leads to me the fourth point, which is QOQ profits को ध्यान में रखना। What is QOQ profits? इसका मतलब अगर यहाँ पे आप ताज होटल का ये स्टॉक है जिसको इंडियन होटल के नाम से जो लिस्टेड है, आप इसका QOQ देखोगे, मतलब quarter on quarter profits, year on year profits, you will see some pattern. What's the pattern? Can you see some rise? बढ़ता हुआ दिख रहा है from this to this. Yes, no? Oh, come on everyone, yes or no? अगर दिख रहा है तो वो आपको कुछ बता रहा है चिल्ला चिल्ला करके। सो, अगले पांच साल, अरे पांच छोड़ो, अगले पचास साल जहां पे जो स्टॉक में, जो सेक्टर में Q O Q, Q O Q and year on year profit बढ़ रहा हो, bang, time to look into it. And then comes our all-time favorite rising moving average. जब 200 moving average and 44 moving average एक पर्टिकुलर स्टॉक में राइजिंग है, मतलब वहां पे long term and short term दोनों के लिए स्टॉक अच्छा है। शायद 44 मूविंग एवरेज पे हमारा वर्ल्ड रिकॉर्ड होगा कोई एक स्ट्रैटेजी पे एक करोड़ से ज्यादा व्यू होना। आज तक दुनिया की कोई यूट्यूब चैनल पे ये डेटा, ये नंबर नहीं हुआ है। So being a Indian, being a भारतीय, it's very proud moment for us कि हमने एक स्ट्रैटेजी को इतना प्यार दिया एंड हमने इतना सीखा। फिर से मुद्दे पे आता हूं, जब कोई स्ट्रैटेजी इस तरीके से स्ट्रैटेजी नहीं, मूविंग एवरेज, कोई एक मूविंग एवरेज 244 जब एक ही स्टॉक में राइजिंग मिले, bang, that's the time और अ गुड स्टॉक टू एंटर। शायद ये पांचों चीज जब एक जगह पे हो तब वो युवराज सिंह वाला 6 सिक्सर मारने का टाइम आ चुका है वो स्टॉक में या वो सेक्टर में। उसके साथ 6 सिक्सर का मतलब ये नहीं होता है कि हम रिस्क मैनेजमेंट को हटा दे, इमोशंस को हटा दे, डाइवर्सिफिकेशंस को हटा दे एंड हम हीरो बन करके ट्रेड करें। रिस्क मैनेजमेंट करके सारी चीजें करनी है। अब आपको मैं इनके कुछ एग्जाम्पल्स देता हूं। अगेन फिर से एक बार कह रहा हूं, ध्यान से सुनना। जब मैं कोई सेक्टर का नाम लूं या स्टॉक का नाम लूं, that does not mean I am telling you to buy और sell. I am giving you an example on my thesis जो मैंने आपको पहले बताई। This is the thesis. इसके बेस पे क्या-क्या आप देख सकते हो, आपका एनालिसिस कर सकते हो एंड ट्रेड कर सकते हो। सबसे पहला जो बहुत लोग बोलते होंगे इंफ्रा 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 इंफ्रा, अरे मेरी जान इंफ्रा क्यों? सबसे पहली चीज मोदी जी खुद बोल रहे हैं इंफ्रा। दूसरी चीज अमित शाह खुद बोल रहे हैं इंफ्रा। तीसरी चीज गडकरी जी आकर के डेटा गिनवा रहे हैं, किलोमीटर एंड फुट में बात कर रहे हैं इंफ्रा। चलो इन सबको जाने दो, मुद्दे की बात सुनो। मैं अपने घर से निकलूं, मैंने पहले भी बोला शायद, अगर मुझे गोवा जाना है इंफ्रा काम चल रहा है, मैं अंधेरी जाता हूँ काम चल रहा है, Powai I live in Bombay, so अगर मैं मेरे घर से अंधेरी जाऊंगा काम चल रहा है, अगर मुझे बॉम्बे जाना है सी एस टी साइड काम चल रहा है, अगर मुझे पवई जाना है काम चल रहा है, या तो मेट्रो बन रही है, या तो रोड एक्सपांशन हो रहे हैं, या तो कुछ मोनोरेल का काम चल रहा है, समथिंग इज गोइंग ऑन, या तो कोई फ्लाईओवर ब्रिज बन रहा है। एक तो बात रही कॉमन सेंस की, दूसरी चीज it's a pure data and math. अगर मोदी जी एंड अमित शाह 1947 की बात कर रहे हैं, डेवलप्ड नेशन देखना है, world leader as a position करना है या देखना है, बिना इंफ्रास्ट्रक्चर ग्रोथ के देश डेवलप नहीं हो सकता है, not possible. It's very basic. For example, आज मेरा एक फ्रेंड है जो मुंबई से पुणे रोज मंडे टू फ्राइडे ट्रैवल करके जाता है जॉब के लिए, and that's just possible because one of the best highways which is Mumbai Pune expressway, डेढ़ घंटे में पूना, एंड दैट्स क्रेजी. या सो जब इट, इस लेवल का इंफ्रास्ट्रक्चर है तब ये पॉसिबल है। आज हमें अगर कोई सामान लेट्स से किसी का मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है या मेक इन इंडिया की बात चल रही है, एंड लेट्स से कोई चीज को यहां से मुझे दिल्ली भेजना है, बॉम्बे से दिल्ली भेजना है, रास्ते से जाएगा 24 घंटा, 24 आवर्स। ऑलरेडी बहुत एक बड़ा प्रोजेक्ट चल रहा है, आ, Mumbai Delhi corridor, if I am not wrong. Basically वो 24 घंटे को 12 घंटे में लाइक कट करने का प्लान है। आधा अधूरा खुल भी चुका है, but it's a infrastructure development. Bombay में मेट्रोस का काम चल रहा है, पूरे बॉम्बे में रोड्स बड़ी हो रही है, हर जगह पे ये चीज़ देखने मिल रही है। कहने का मतलब इतना सा है दैट एक इन इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स के वजह से जॉब जनरेट हो रही है वो अलग, दूसरा इन प्रोजेक्ट्स के वजह से जो ट्रांसपोर्टेशन में ईज आएगा वो अलग। देन कम्स इम्प्रूव्ड कनेक्टिविटी। आज रेलवेज, रोड्स एंड एयरपोर्ट को कनेक्ट करना बड़ी आसानी से। आज फॉर एग्जांपल मुझे अपने घर से अगर एयरपोर्ट जाना है, it will take 1 hour, but what if it cuts down to 20 minutes. So ये जब हो जाएगा, भले अभी हमें ऐसा लग रहा है या हमें तकलीफ हो रही होगी, आ, ये सारा चीज चल रहा है उसके वजह से, but with the time it's in a growing direction. Then tier 3 to tier 2 and tier 2 to tier 1। आप बोलोगे ये क्या होता है Siddharth? आप कभी सूरत जाओगे, कभी आप अजमेर जाओगे, कभी कोल्हापुर जाओगे, आपको ये फील नहीं होने वाला है कि कोई टायर 2 सिटी में आप घूम रहे हो। It's, it, it feels like Bombay, Delhi, Pune, Bangalore. Absolutely. And the main reason for this is infrastructure development in these areas. तो अगर टायर 2 को टायर 3 बनेगा, टायर 2 टायर 1 बनेगा, उसी को बोलते हैं ना देश की तरक्की हुई है और कुछ होता है। सो ऑलरेडी वो बिट्स एंड पीसीज में हमें देखने मिल रहा है, बट अगले आने वाले 5 साल में it's gonna boom like a crazy. And also जब ये सारी चीजें सेटल हो जाएंगी, लोगों की स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ेगी। अगर इंफ्रास्ट्रक्चर इन प्लेस होगा, वो एरियाज में कंपनी ज्यादा ऑपरेट करेगी। अभी जो बॉम्बे दिल्ली पे ओवरलोड है कंपनियों को चलाने का या संभालने का, that will be distributed across the India. अभी जो कह रहा है कि, अ, इनकम पैरिटी बहुत ज़्यादा है, I don't know parity is right word और नॉट, बट बेसिकली, uh, जो rich getting richer, poor getting poorer, because वहाँ पे इनकम सोर्सेस कम है, जॉब्स कम है, उन्हें दूर ट्रैवल करना पड़ता है, यूपी से लोगों को हर जगह पे जाना पड़ता है या छोटे गांवों से बाहर निकलना पड़ता है। सिर्फ एक चीज इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के वजह से ये सारी चीजें सॉल्व हो सकती है, and that's gonna happen in next 5 years.
सो इंफ्रास्ट्रक्चर स्टॉक्स के स्टॉक्स बहुत सारे यार, आपको स्क्रीन पे दिख रहे होंगे एनएसई के स्टॉक्स। सो स्टॉक्स आप पिक करिए, आपको कहाँ पे प्रॉफिट्स मिल रहे हैं, दिख कौन से स्टॉक्स ज्यादा रहे हैं, कौन से राइजिंग मिल रहे हैं, सपोर्ट पे कौन से आ रहे हैं, आपको कौन से, आप कहाँ से वो स्टोरी निकाल के आप समझ पा रहे हो कि what's working what's not working. Bang, that's your stock. So I am not going to give you any कि ये खरीद लो जिंदगी बदल जाएगी, but I can give you the strategy, ये ले लो जिंदगी बदल जाएगी। Then comes digital infrastructure. कितने लोग मोबाइल में देख रहे हैं, नीचे मेरी पहली कमेंट को लाइक करना कि मोबाइल में देख रहे थे, या सो फर्स्ट कमेंट पे जब आप लाइक करोगे तो आप देखोगे कि कितने लोग मोबाइल पे देख रहे हैं वर्सेस कितने लोग कंप्यूटर पे देख रहे हैं, जो आकर के कमेंट करेंगे computer. So will get a ratio and वहां से एक ये आपको लाइव डेटा मिलेगा इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में that oh data, mobile, digitalization, something is there. There are mota moti three main players as of now. One is Jio, listed stock नहीं है, उन्होंने रिलायंस में मर्ज करके रखा है, so Reliance. Second is Bharti Airtel and third is Vodafone Idea. Primary three big players in India who are giving telecom services. So do you think so something can happen in next five years in telecom also? Because just imagine सिर्फ तीन ही प्लेयर है और कोई है ही नहीं मार्केट में, no competition, only three players, sort of monopoly. I understand it is not monopoly क्योंकि मोनोपोली की इकोनॉमिक डेफिनेशन तीन प्लेयर नहीं होता, एक प्लेयर होता है। I understand that, but what do you think so? Is mobile is growing, data is growing? क्या हर बच्चे के हाथ में डेटा है, मोबाइल है, इंटरनेट है? What are the stocks which will work, what are the sectors which will work, कौन से स्टॉक चलेंगे, कौन से सेक्टर्स चलेंगे, कितना चलेगा, सही प्राइस क्या है, ये सारा काम है मेरी जान। ये मत सोचना कुछ चमत्कार हो जाएगा। ये सारे सवालों का जवाब निकालना is Modi 3.0 and जो थंबनेल पे था 50% उसके लिए ये सब करना पड़ेगा। Next is renewable energy. No, अगर आप टी वन में रहते हो मेरे जैसे, बॉम्बे, दिल्ली, बैंगलोर, पुणे, शायद उतना हमें दिखता नहीं है because we really lived with this R power and Tata power ही अपना जिंदगी चला रहे हैं। But if we can go to the T two, T three types places, maybe T four also, वहां पर सोलार बहुत ज्यादा बूम में चल रहा है। I know, I know few people who have invested lakhs of rupees, to be accurate 70-80 lakh rupees in stocks just because इतना सोलार पे चल रहा है काम गांव में जिसकी कोई हद नहीं।
फिर से बोल रहा हूँ, जिसकी कोई हद नहीं है। सो, जब मेरी उनसे बात हुई तब मुझे ये रियलिटी चेक मिला that it's not like Bombay. Renewable energy is not that much seen in Bombay, Delhi, Pune, Bangalore, Chennai maybe, but गांव में ये चीज़ बहुत तेज़ी से एक्सपांशन मोड में है एंड एक सुपर राइजिंग ट्रेंड में है। तो और थोड़ा सा आप रिसर्च कर सकते हो कौन से स्टॉक्स है, कितने पे चल रहा है, काम क्या चल रहा है, प्राइस क्या है, कितना पैसा बच रहा है, क्यों ये टी टू टी मतलब टी टू भी नहीं, टी थ्री टी फोर में ज़्यादा है, क्यों ये टी वन में नहीं है। I am giving you all this work, homework है ये काम करने का। थंबनेल याद है ना, पचास टका, तो ऐसे ही नहीं होगा बिना होमवर्क के, करोगे ना काम। टिप लेने तो नहीं आए थे ना, या ऑसम। देन उसके बाद में आता है health care infrastructure. Health care क्या है? हेल्थ केयर इज हॉस्पिटल्स. जब कोई बीमार पड़े तब आसानी से हॉस्पिटल्स एक्सेसिबल हो। अगेन टी वन में बड़ा आसान है, टी टू में बड़ा आसान है, but the moment you go to T three T four it's not there, है ही नहीं इज अ राइट ग्रामर। शायद एक डेढ़ घंटा ट्रैवल करना पड़ेगा तब जाके एक अच्छी हॉस्पिटल मिल पाएगी। सी, आपने वो मूवी देखी होगी या कहानी सुनी होगी माजी की, जिनकी वाइफ गुजर गए जस्ट बिकॉज ऑफ हॉस्पिटल नहीं है। एक माजी बहुत है और नहीं चाहिए इंडिया को। लेट्स वर्क ऑन दैट ताकि दूसरी बार माजी ना बने और कोई हमारे देश में। And I think so government का ये एक one of the main plan है कि किस तरीके से हम हर जगह पे हॉस्पिटल्स को एक्सेसिबिलिटी दे, किस तरीके से एक्सेसिबिलिटी आई डोंट नो सही शब्द है या नहीं, बट बेसिकली हर जगह पे किस तरीके से हम हॉस्पिटल्स को खड़ा करें, लोगों को हॉस्पिटल्स का एक्सेस दे, बड़ी ब्रांड्स का ब्रांचेस खुले, हॉस्पिटल्स खुले, फ्रेंचाइजीज, जो भी, जो भी करना है, but it should be at all over India. जिस तरीके से पार्ले जी, मैगी और अमूल बटर गांव-गांव तक मिलता है, उसी तरीके से ये हॉस्पिटल्स हर जगह पे होनी चाहिए। I think so government is working on that project and उस चीज़ को बढ़ावा दे रहे हैं। So maybe these are the stocks जो हॉस्पिटल्स या उसके इर्द गिर्द काम करते हैं। You can see to it कि और कौन से स्टॉक्स आपको रिलेटेबल लगते हैं। Also you can put down into a comment section, आपको कोई स्टॉक लगता है कि यार सिद्धार्थ तो ये स्टॉक मिस कर दिया या this is something which is crazy, तो आप कमेंट में मुझे बता सकते हो। I would love to read that. Yeah so hospital is one big thing. मेरा एक दोस्त है जो लाइक, uh, महाराष्ट्र के बॉर्डर पे रहता है, गोवा से थोड़ा दूर। सो जब भी कोई हॉस्पिटल इमरजेंसी होती है they had to travel to Goa. I have few people जो महाराष्ट्र के बॉर्डर में गुजरात साइड रहते हैं। सो अगेन कुछ हो then they have to go to Vapi side और Surat side to get really really good hospitals और come to Bombay side. So ये जो बीच के जितने भी पैचेस है all across the India there is a problem. या सो इस तरीके से सोचते हैं कि कौन सा सेक्टर अच्छा है। Again I am not telling you कि हॉस्पिटल का कोई स्टॉक बाय करो, hospital sector is the good, is something to look forward. I am telling you जो पहले पांच पॉइंट दिए थे ना मैंने स्ट्रैटेजी के, उसके एग्जाम्पल्स बता रहा हूं। You can pick your stocks, pick your sector at your own analysis. Then उसके बाद में एजुकेशन सेक्टर, स्टॉक स्पेसिफिक मुझे ज़्यादा लिस्टेड प्लेयर्स थोड़े कम दिखते हैं, बट आप खुद मुझे बताओ, have you done any webinar online? कभी आपने जूम पे कोई कोर्स प्रोग्राम अटेंड किया है? क्या आपको दिख रहा है कि ये काफ़ी ट्रेंडिंग है और चल रहा है? I know it's very unorganised market, but there is a scope for it. Scope है अभी भी बहुत बड़ा। Some player will come and kill it, the scope is there. So वो भी आप देख सकते हो। अगेन मैं आपको थॉट प्रोसेस दे रहा हूं कि देखते कैसे है। देन उसके बाद में manufacturing policies will be stable, make in India, Atmanirbhar Bharat, policies जो है वो स्टेबल रहेंगी since Modi government is there. So it's gonna be a good push to these things. Boat हम एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल इन मेक इन इंडिया का देख ही रहे हैं। वो लोग काफ़ी products, if I am not wrong then seventy percent manufacturing वो लोग इंडिया में स्टार्ट कर दी है। तो इस तरीके से people are doing great already, and अगले पाँच साल में इस चीज़ को और पुश मिलेगा। ऑल्सो पर्सनली मेरे लिए बहुत बड़ा रीजन मैन्युफैक्चरिंग में मैन्युफैक्चरिंग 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 में ये है दैट चाइना की global image, definitely China is a cheapest manufacturing country for lot of companies, लेकिन आपको ऐसा लगता है चाइना की इमेज खराब हो रही है? ओके, अगर चाइना की इमेज खराब हो रही है तो अच्छी किसकी हो रही है? अपनी भारत देश की। सो ऑलरेडी बहुत सारी कंपनीज अप्रोच कर चुकी है इंडिया को for manufacturing, and this is gonna grow for sure with the time. Government का सपोर्ट एमएसएमईज को, इंफ्रा का बढ़ना, ease of doing business, GST आना, ट्रांसपेरेंसी आना, all that will help to manufacturing businesses. So you can look forward to these stocks. Uh, जो मैन्युफैक्चरिंग के एनएसई में स्टॉक्स है, आप और अंदर डीप डाइव कर सकते हो इंडिविजुअल स्टॉक में, so that you know it better. And then आखिरी सेक्टर टूरिज्म एंड होटल्स। आपने अभी केदारनाथ वाली कुछ वीडियोस तो देखी ही होंगी। सो मुझे बताओ, जब इतना टूरिज्म है तो लोग तो घर पे इंट्राडे तो आ नहीं जाएंगे, रुकेंगे होटल्स में। लिस्टेड प्लेयर बहुत ही कम है, So hotels is one more thing. I can give you big stories on hotels, but I think so already video काफ़ी लंबा बन चुका है, so let's not stretch this. मुझे कमेंट करके बताना आपको क्या लगता है कौन सा ऐसा एक सेक्टर है जो मल्टी बैगर हो सकता है अगले कुछ आने वाले समय में, या फिर अगले पाँच साल में कौन सा ऐसा स्टॉक या सेक्टर है जहां पे पाँच साल में पचास टका रिटर्न लगातार सच में हो सकता है। Super excited and pumped for next five years in India. All the best to you and your family. Do your hard work, be disciplined, because discipline is one of the most important thing to make money in stock market.